समाजवादी पार्टी के सांसद मोहम्मद आजम खान की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। शनिवार को एसडीएम जेपी गुप्ता की कोर्ट से उन्हें करारा झटका लगा है। कोर्ट ने जौहर ट्रस्ट की 70 हेक्टेयर जमीन उत्तर प्रदेश सरकार के नाम दर्ज करने का आदेश दिया है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। यह जमीन अभी तक आजम खान की जौहर ट्रस्ट पर थी। आपको बता दूं एक बार फिर, यह जमीन अभी तक जौहर ट्रस्ट के नाम पर थी। तत्कालीन एसडीएम सदर ने जौहर ट्रस्ट मामले में जांच की थी। इस पर एसडीएम कोर्ट में वाद दायर कराया गया था। एसडीएम जेपी गुप्ता की कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है। इस फैसले के बाद करीब सत्तर हेक्टेयर जमीन अब सरकार की हो जाएगी। jauhar university के नाम साढ़े बारह एकड़ से अधिक की जमीनें थीं, उनको सरकारी संपत्ति घोषित किया गया है। अब एसडीएम सदर को इस जमीन पर कब्जा लेना होगा और राजस्व अभिलेखों में इसे राज्य सरकार के नाम दर्ज कराना होगा। दरअसल मोहम्मद अली jauhar university ट्रस्ट के अध्यक्ष खुद आजम खान हैं। ट्रस्ट में शासन के बारह एकड़ से अधिक भूमि रखने की अनुमति ली थी। इसके बाद ट्रस्ट ने आसपास की जमीन खरीदी। आरोप है कि इस दौरान जमीनों पर अवैध कब्जे किए गए और सरकारी जमीनों में फेरबदल किया गया। अब एडीएम प्रशासन Rampur के राजस्व न्यायालय ने माना है कि जिन शर्तों के अधीन यूनिवर्सिटी ट्रस्ट को जमीन खरीदने की अनुमति दी गई थी, उनका पालन नहीं किया गया है। न्यायालय ने कहा कि भर्ती के उल्लंघन के कारण साढ़े बारह एकड़ भूमि को छोड़ जो बाकी भूमि है, करीब सत्तर हेक्टेयर यानी एक सौ तिहत्तर एकड़, उसको राज्य सरकार के नाम राजस्व अभिलेखों में दर्ज किया जाए और उस पर कब्जा प्राप्त किया जाए। इस मामले में शासकीय अधिवक्ता अजय तिवारी ने बताया है कि एक वाद एसडीएम जेपी गुप्ता की कोर्ट में चल रहा था। उसमें आदेश हुआ है कि साढ़े बारह एकड़ लैंड को छोड़कर बाकी सत्तर हेक्टेयर जमीन राज्य सरकार में निहित कराई जाए। उप जिलाधिकारी सदर को यह भी आदेशित किया गया है कि वह नियमानुसार कब्जा प्राप्त करे और अभिलेखों में अंकन की कार्रवाई करे। इस मामले में शिकायतकर्ता आकाश सक्सेना ने बताया है कि सपा सरकार के दौरान यूनिवर्सिटी ने चकरोड की जमीनों पर भी कब्जा किया था, नदी की जमीन पर भी कब्जा किया था। उन्होंने कहा, दो हज़ार पाँच में जब सरकार ने जौहर ट्रस्ट को साढ़े बारह एकड़ से अधिक जमीनें खरीदने की अनुमति दी थी, तब कुछ शर्तें भी लगाई थी। ट्रस्ट को चैरिटी का काम करना था, लेकिन उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया। डीएम ने जब डिटेल मांगी तब ट्रस्ट की ओर से समय मांगा गया। हर बार यही होता रहा। दो हज़ार छह में इस यूनिवर्सिटी का शिलान्यास किया गया था और दो हज़ार बारह में इसका उद्घाटन हुआ था। दो हज़ार सत्रह में सरकार बदलने के बाद कार्रवाई शुरू हुई। आजम खान ने इस कार्रवाई को राजनीतिक कार्रवाई बताया। दो हज़ार उन्नीस में छब्बीस किसानों ने मुकदमे दर्ज कराए थे। प्रशासन ने आजम खान को भूमाफिया के रूप में दर्ज किया। फिलहाल आजम खान अपने बेटे अब्दुल्ला आजम खान के साथ पिछले ग्यारह महीनों से सीतापुर जेल में बंद है।